हाँ तो आज हम जो चैप्टर खत्म करने वाले हैं उसका नाम है टपल्स, और ये काफ़ी इजी चैप्टर है क्योंकि इससे पहले मैंने कौन सा चैप्टर पढ़ाया था तुम्हें, वो था लिस्ट का, लिस्ट मैनिपुलेशन पढ़ा था। किधर है वो लिस्ट मैनिपुलेशन, ये रहा। तो ये कंटेंट्स थे लिस्ट मैनिपुलेशन के, काफ़ी इजी चैप्टर था, ठीक है, तुमने पढ़ लिया होगा उम्मीद करता हूँ। और अभी जो चैप्टर है वो काफ़ी ईजी है, टपल्स काफ़ी ज़्यादा मिलता जुलता है लिस्ट से, बस इसमें कुछ चीज़ें और हैं जैसे अनपैकिंग वाली चीज़ें जो है वो और हैं, और बाकी बहुत सारी चीज़ें इनमें मिलती जुलती हैं, ठीक है। तो तुम्हें बहुत ही आसानी होगी इस चैप्टर को समझने में। तो चलो जल्दी से इस चैप्टर को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि हमारे टपल्स क्या होते हैं, ठीक है। टपल्स क्या होते हैं? टपल्स ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ डेटा हैंडलिंग वाले चैप्टर में, उसमें सारे जो हमारे डेटा टाइप्स है सबके इंट्रोडक्शन मैंने दिए हुए थे, ठीक है। तो टपल्स क्या होते हैं? टपल्स एक तरह के सिक्वेंशियल डेटा टाइप है, सिमिलर टू लिस्ट, लेकिन इनमें एक खासियत ये है कि ये इम्यूटेबल डेटा टाइप्स होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं तुम्हें ये दिखाता हूँ कि इन्हें रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। मान लेते हैं मैं एक वेरिएबल बना लेता हूँ ए नाम का, और इसमें मैं असाइन करता हूँ एक टपल। अब देखो टपल जो है वो एक सीक्वेंस डेटा टाइप है सिमिलर टू लिस्ट, तो इसे हम रिप्रेजेंट भी सिमिलर टू लिस्ट ही करेंगे। तो जैसे कि लिस्ट में हम ये स्क्वायर ब्रैकेट्स का यूज करते थे सिमिलरली, लेकिन लेकिन हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर हम इस पैरेंथेसिस का यूज करेंगे, सॉरी ये पैरेंथेसिस का यूज करेंगे, ठीक है। और अब उसी तरह से यहाँ पर अपने एलिमेंट्स को हम डाल सकते हैं, ठीक है। तो ये इस तरह से हम करते हैं टपल्स को रिप्रेजेंट, ये तरीका है टपल को रिप्रेजेंट करने का। और मैं क्या बताना चाह रहा था कि ये इम्यूटेबल होते हैं, ठीक है, इम्यूटेबल। चलो तो मैं, मैं यहाँ पर इसकी एक एलिमेंट को चेंज करके दिखाता हूँ, ठीक है। इम्यूटेबल का मतलब क्या होता है, यही होता है ना कि हम इसके इस डेटा टाइप में किसी एक एलिमेंट को पकड़ के उसको चेंज नहीं कर सकते हैं, ठीक है, इंडेक्सिंग का यूज करके। तो चलो जरा ये चेंज करके देखें हम लोग, ए और फिर इंडेक्स मान लेते हैं। मैं इस जे एच को चेंज करके मैं ए बी सी कर देता हूँ, ठीक है। तो ये कौन से इंडेक्स पे है, जीरो और वन, ये वन इंडेक्स पे है। तो यहाँ पर मैं ए ऑफ वन लिखूंगा और यहाँ पर मैं असाइन करूंगा क्या, यहाँ पर मैं असाइन करूंगा ए बी सी, ठीक है। ये मैंने कर दिया। अब यहाँ पर मैं अगर प्रिंट ना भी करूँ तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्यों, क्योंकि ये मुझे इस चीज़ को वो जैसे ही एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है, तो वो एरर दे देगा, ठीक है। यहाँ पर मैं तुम्हें पहले ऐसे ही दिखा देता हूँ, उसके बाद फिर मैं तुम्हें प्रिंट करके भी दिखाऊंगा। तो चलो रन करते हैं। देखो यहाँ पर ये एरर आ चुका है और अब मैं तुम्हें इसको प्रिंट करके भी दिखाता हूँ। अगर मैं यहाँ पर प्रिंट करवाऊँ ए को तो भी ये क्या ही प्रिंट करेगा, क्योंकि इसे यहीं पर एरर आ गया है, ठीक है ना। तो ये लाइन आगे क्यों जाएगा, ठीक है। तो लाइन टू में ही एरर आ चुका है, यहाँ पर देखो ये बता रहा है मुझे। तो ये काम है कि हम लिस्ट में जो है वो किसी एक एलिमेंट को चेंज नहीं कर सकते। इसका मतलब क्या है, सॉरी लिस्ट में नहीं, टपल्स में, तो हम किसी एक एलिमेंट को पकड़ के चेंज नहीं कर सकते। इसका मतलब जो हमारे टपल्स होते हैं वो इम्यूटेबल डेटा टाइप्स के होते हैं, ठीक है। और भी बहुत सारे बहुत सारी चीज़ें हैं अभी टपल्स में पढ़ने की। तो यहाँ पर हमारे पास टॉपिक्स हैं, तो ये ऊपर होगा, इसको मैं यहाँ से हटा के यहाँ कर देता हूँ। तो देखो अभी हमारे पास जो टॉपिक है पढ़ने के लिए वो है Creating एंड Accessing Tuples, ठीक है। तो क्रिएट कैसे करते हैं टपल को, अब यहाँ पर तुम देख चुके देख चुके हो कि ये एक सिंपल सा तरीका है कि कैसे टपल को हम क्रिएट करते हैं, ठीक है। ये एक सिंपल सा तरीका है। और भी क्या क्या तरीके होते हैं टपल को क्रिएट करने के, अभी दिखाता हूँ।
तो सबसे पहले जैसे कि मैंने तुम्हें लिस्ट में बताया था कि एक लिस्ट फंक्शन अगर हम यूज़ करें तो वो हमें क्या रिटर्न करके देता है, एक एम्प्टी लिस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं प्रिंट करवाऊँ ए को, ठीक है, तो यहाँ पर मैं बार बार लिस्ट का रेफरेंस नहीं लूंगा, कुछ चीज़ों में मैं दिखा देता हूँ, बाकी तुम समझ सकते हो। देखो यहाँ पर ये लिस्ट फंक्शन क्या कर रहा है, एक एम्प्टी लिस्ट बना कर दे रहा है। सिमिलरली यहाँ पर टपल फंक्शन क्या करके देगा, यहाँ पर ये मुझे एक एम्प्टी टपल बनाकर देगा, ठीक है। अगर मैं इसको अभी रन करूँ तो ये तुम देख सकते हो ये एक एम्प्टी टपल है, ठीक है। और क्या हो अगर मुझे एक सिंगल एलिमेंट वाला एक टपल बनाना है तो मैं क्या, वो कैसे बनाऊंगा? तुम कहोगे अब कि ये कर दो, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये एक एलिमेंट हो गया जिसमें, जिसको कि मैं इस टपल में स्टोर कर रहा हूं, ठीक है। तो क्या ये सही होगा? क्या ये सही होगा? नहीं, ये सही नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहां पर अब देखो, यहां पर वो बेसिक मैथ वाली चीजें आ जाती है, क्योंकि अगर यहां पर तुम ब्रैकेट में कोई चीज लगा रहे हो, ठीक है, तो वो उसको इवेल्युएट करेगा, ठीक है, समझ रहे होगे। ब्रैकेट में कोई चीज है तो वो उसको इवेल्युएट करके देगा, ठीक है। अगर अगर मैं तुमको प्रिंट करके दिखाऊं तो ये इसको इवेल्युएट करेगा तो क्या आएगा इसके पास, वन आ जाएगा डायरेक्ट, ठीक है ना। और अगर मैं इसका टाइप भी प्रिंट करवा के दिखाऊं तुम्हें, चलो इसका टाइप प्रिंट करवाते हैं, अब देखते हैं क्या प्रिंट करता है ये। देखो ये बता रहा है कि ये इंटीजर है, जबकि मैंने यहाँ पर, मैं यहाँ पर क्या चाह रहा हूँ, यहाँ पर मैं टपल को असाइन करना चाह रहा हूँ। तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, जब भी मैं एक सिंगल एलिमेंट डाल रहा हूँ अपने टपल में और उसको एज अ टपल डिफाइन कर रहा हूँ, तो उसके लिए मुझे वो एलिमेंट डालकर एक कॉमा डालना पड़ेगा, ठीक है। अब ये मेरा एक टपल हो चुका है। अगर मैं तुम्हें अभी रन करके दिखाऊं तो देखो ये क्लास मेरे को टपल बता रहा है, और अगर मैं यहाँ पर सिर्फ ए को प्रिंट करके दिखाऊं, चलो अलग से प्रिंट करवा लेते हैं ए को, ठीक है, ए को अलग से प्रिंट करवा रहा हूँ। अगर अभी मैं इसे रन करूँ तो अब मेरे को ये दिख रहा है इस तरह से, यानी कि ये एक टपल है, ठीक है। तो इंटीजर के लिए तो तुमने देख लिया इस तरह से होता है, लेकिन क्या ये स्ट्रिंग्स के लिए भी होता है? चलो देख लेते हैं। यहाँ पर कोई बहुत अच्छी चीज़ डाल देता हूँ मैं स्ट्रिंग में। अब जरा इसे रन करके देखते हैं। तो यहाँ पर तुम देख रहे हो कि क्लास ये स्ट्रिंग बता रहा है, यानी स्ट्रिंग्स के साथ भी वही काम हो रहा है। और अगर अभी मैं यहाँ पर कॉमा डाल दूं तो क्या हो रहा है, अब तुम देख रहे हो कि ये एक टपल बन चुका है। यानी कि तुमने अभी दो तरीके देखे कि टपल्स को कैसे डिफाइन करते हैं। अगर तुम्हें एम्प्टी टपल डिफाइन करना हो तो तुम डायरेक्ट टपल फंक्शन का यूज करोगे, और अगर सिंगल एलिमेंट वाले टपल को यूज करना हो, ठीक है, तो तुम यहाँ पर एक कॉमा तुम्हें लगाना जरूरी होता है। और कौन सी चीजें हैं, और यहाँ पर तुम्हें नॉर्मली भी एक तरीका पता है कि तुम कैसे मल्टीपल एलिमेंट्स को स्टोर करते हो, ठीक है, अपने टपल में। तो यहाँ पर अगर मैं नाइन लिख दूँ, यहाँ पर मैं कुछ भी लिख दूँ, ठीक है, तो ऐसे करके तुम नॉर्मली टपल को बनाते हो। तो ये भी एक तरीका है। तो ये हुए तीन तरीके। सबसे पहला, अगर टपल को, पहला तो टपल फंक्शन था, दूसरा empty tuple, sorry single line single element वाला टपल तुम्हें अगर बनाना हो तो फिर वो तरीका हो गया, और ये मल्टीपल एलिमेंट्स का तुम्हें बनाना हो तो ये तरीका हो गया।
और एक और होता है नेस्टेड टपल्स, ठीक है। अब तुमने लिस्ट में भी पढ़ा था नेस्टेड लिस्ट क्या होते हैं, ठीक है। तो नेस्टेड टपल्स क्या होते हैं? नेस्टेड टपल्स मतलब वही सिमिलर हो गया कि टपल्स के अंदर भी टपल्स हो, यानी कि अगर जैसे कि ये एक एलिमेंट है, ये स्ट्रिंग एलिमेंट है, ठीक है, ये इंटीजर एलिमेंट है, ये भी इंट एलिमेंट है। तो अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं इस टपल के अंदर ही एक और टपल डिफाइन कर देता हूँ, तो एज एन एलिमेंट डिफाइन करता हूँ, समझ गए। यहाँ पर मैं नंबर्स का एक टपल डिफाइन कर देता हूँ, ठीक है। तो अब देखो इस टपल के अंदर कितने टपल, कितने एलिमेंट्स हैं, ये एक एलिमेंट है, दूसरा एलिमेंट, तीसरा एलिमेंट और ये चौथा एलिमेंट, समझ गए। ये पूरा का पूरा एज एन एलिमेंट काम कर रहा है। और अब ये जो चीजें हैं वो इस टपल, ये जो ये वाला जो टपल है इसके लिए ये एलिमेंट्स हैं, ठीक है। ये एलिमेंट अलग, ये एलिमेंट अलग और फिर ये एलिमेंट अलग। तो अगर मैं ये ना लिख के या फिर रहने देते इसको, ठीक है। अब अगर मेरे को पता करना है कि कितना लेंथ है इस टपल का, तो फिर मैं यहाँ पर लिख देता हूँ लेन ऑफ ए, ठीक है। ये कर दिया मैंने। अब अगर इसे अभी रन करूँ तो ये मेरे को बता रहा है चार, यानी कि चार एलिमेंट्स है टोटल यहाँ पर, एक दो तीन और ये चार, ठीक है, समझ गए। और अगर मैं अब यहाँ पर ये देखना चाहता हूँ कि इस इस टपल में जो है वो कितने एलिमेंट्स है, तो यहाँ पर ये इसका इंडेक्स मेरे को डालना पड़ेगा ताकि मैं बता सकूँ कि मैं इस टपल के बारे में बात कर रहा हूँ। तो ये क्या हो गया, जीरो वन टू और ये थ्री, तो थ्री इंडेक्स पे है, यहाँ पर मैं इसको इंडेक्स दे दूंगा थ्री। अब ये मेरे को थ्री रिटर्न करके देगा, ठीक है, क्योंकि टोटल तीन एलिमेंट्स यहाँ पर तुम देख रहे होगे, ये थ्री आ रहा है, यानी कि यहाँ पर टोटल तीन एलिमेंट्स है, ये बता रहा है। अब देखो हमारे पास कुछ और भी सीक्वेंस टाइप्स होते हैं, सीक्वेंस डेटा टाइप्स होते हैं, कौन कौन से, जैसे कि स्ट्रिंग हो गया, लिस्ट हो गया, तो इनको भी हम टपल में कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे कन्वर्ट करेंगे, बस टपल फंक्शन का यूज करके, ठीक है। टपल फंक्शन के अंदर तुम कुछ भी डाल दो, तो मतलब कोई एक सीक्वेंशियल डेटा टाइप डाल दो तो उसको वो एक टपल में कन्वर्ट करके देगा, ठीक है। और अगर टपल फंक्शन के अंदर तुम कुछ ना डालो तो वो तुमको एक एम्प्टी टपल क्रिएट करके देगा, समझ गए। तो अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ यहाँ पर कि कोई सीक्वेंशियल डेटा टाइप डाल के हम कैसे एक टपल बना सकते हैं उसको। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर मैं पहले एक स्ट्रिंग डिफाइन करता हूँ, ठीक है। एक बहुत अच्छा स्ट्रिंग मैंने डिफाइन कर दिया। और अब मैं एक काम करता हूँ कि इस स्ट्रिंग को एक टपल बनाते हैं, इस सीक्वेंशियल डेटा टाइप को एक टपल बनाते हैं, टपल, ठीक है। और उसके बाद इसके अंदर मैं ए डाल देता हूँ, ठीक है। और अब मैं इसको हटा के सिर्फ ए को प्रिंट करवाऊंगा, और नीचे वाले लाइन का तो मेरे को कुछ काम नहीं है तो इसको मैं कमेंट आउट कर दूंगा। चलो ठीक है, मेरे पास तीन लाइन का कोड हो गया। अगर अभी मैं इसे रन करूँ तो यहाँ पर ये मेरे को ये प्रिंट करके दे रहा है। अच्छा, तो मेरे को प्रिंट तो बी को करवाना है क्योंकि टपल जो है वो बी है। अगर मैं अभी इसे रन करूँ तो यहाँ पर तुम देख सकते हो हर एक एलिमेंट, हर एक जो स्ट्रिंग का हर एक कैरेक्टर जो था वो एक एलिमेंट बन चुका है इस टपल का। तो इस तरह से हम स्ट्रिंग को क्या कर सकते हैं, एक टपल बना सकते हैं, ठीक है। तो किसी एक सीक्वेंस को एक टपल बनाने का तरीका ये होता है कि उसको टपल फंक्शन में पास करवा दो, ठीक है। और ये तो हमने देख लिया इसका, ठीक है, एक स्ट्रिंग का। अब चलो एक लिस्ट के लिए देखते हैं ये चीज़।
तो यहाँ पर अगर मैं ये कर दूँ, ये कर दूँ, ये कर दूँ, ठीक है, अगर मैं अभी इसे रन करके दिखाऊँ तो यहाँ पर तुम देख सकते हो काफ़ी ईजी है। और अब क्या बच रहा है, अब एक काम करते हैं, हम यहाँ पर डायरेक्ट इंटीजर कर लेते हैं, ठीक है। मान लेते हैं सेवन वन थ्री फोर, ठीक है। अगर मैं अभी इसे रन करके दिखाऊं तो ये मेरे को एक एरर दे रहा है। ऐसा क्यों? क्योंकि ये हमारा जो इंटीजर होता है वो सीक्वेंशियल डेटा टाइप नहीं होता है, समझ गए? वो कौन कौन से होते हैं? स्ट्रिंग्स होते हैं और ये अपने लिस्ट होते हैं। सेट, अगर सेट हो गया, ठीक है, सेट भी होता है। सेट तुम्हारे सिलेबस में है नहीं वैसे, तो यहाँ पर मैं कुछ भी डाल दूँ, फिर भी इंट्रोडक्शन तो मैंने तुम्हें दिया ही था डेटा हैंडलिंग में। तो यहाँ पर तुम देख सकते हो ये टपल बनाकर दे रहा है। तो ये था कि हम किसी सीक्वेंशियल डेटा टाइप का यूज़ करके कैसे एक टपल बना सकते हो उसे। और अब तुम्हें मैं ये भी दिखाना चाहता हूँ कि अब इनपुट हम कैसे ले सकते हैं किसी एक टपल के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर मैं पहले इनपुट लेना चाहूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं पहले टपल फंक्शन के साथ दिखाता हूँ इसे, टपल, और फिर फिर उसके बाद इनपुट, ठीक है। यहाँ लिखूंगा मैं एंटर सीक्वेंस, ठीक है। और यहाँ पर अब मेरे को प्रिंट करवाना है ए को, ए को प्रिंट करवाना है, इनपुट लेके प्रिंट करवा दिया, बस यही तो काम है। चलो ठीक है, अब मैं अगर इसे अभी रन करूँ तो ये कह रहा है एंटर सीक्वेंस। थोड़े अच्छे से सजा देते हैं इसको, अब ये अच्छे से बोलेगा, अच्छे से बोलेगा, हाँ अच्छे से बोल रहा है। तो अब मैं यहाँ पर सीक्वेंस डालूंगा, तो अगर मेरे को इंटीजर्स डालने हैं यहाँ पर, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर पहले सिक्स डालूंगा, फिर कोई और नंबर डाल दूंगा, ऐसे करके मैंने कुछ नंबर्स डाल दिया। अब मैं इसे एंटर करूंगा तो यहाँ पर तुम देख रहे हो कि हर एक नंबर को इसने यहाँ से सेपरेट आउट करके एक टपल बना दिया। लेकिन अगर मेरे को मान लेते हैं एक ऐसा टपल बनाना हुआ जिसमें यहाँ पर एलिमेंट जो है वो थ्री के जगह थर्टी सिक्स होता, ठीक है, ये नहीं होता, ये थर्टी सिक्स होता, तो फिर तो हम नहीं कर पाते ना ये ऐसे। तो टपल फंक्शन ये ऐसे काम कर रहा है। स्ट्रिंग का इनपुट लेके देखते हैं, ठीक है, एंटर सीक्वेंस। अब मान लेते हैं मैंने ये कर दिया, ये कर दिया, ये कर दिया, ठीक है, ये कर दिया, एंटर करूं तो भी ये यही काम कर रहा है, ठीक है। लेकिन अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि मैं दो एलिमेंट साथ में आए, ऐसा यूजर जो चाहे वो आराम से हो पाए, ठीक है, ऐसी चीज़ें हो पाए, ठीक है। तो वो कैसे होगा? तो यहाँ पर आता है इवैल फंक्शन। मैंने तुम्हें पहले ही बताया था इवैल फंक्शन। तो इवैल फंक्शन क्या करेगा कि यूजर जो है जो इनपुट कर रहा होगा, ठीक है, वो यूजर खुद ही बता देगा कि मुझे इस डेटा टाइप में चीज़ें चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर मैं टपल फंक्शन को हटा के इवैल लिखूंगा। अब देखो हमारे लिए चीज़ें बहुत ईजी हो जाएंगी। तो यहाँ पर मुझे अब इनपुट देने में के टाइम मेरे को खुद ही बताना पड़ेगा कि ये यहाँ पर मैं टपल इनपुट करवा रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं पहले ही एक पैरेंथेसिस ओपन करूँगा और फिर यहाँ पर मैं चीज़ें डाल दूंगा, और मेरे को स्ट्रिंग भी डालना है तो मैं यहाँ पर स्ट्रिंग भी डाल सकता हूँ ऐसे करके, ठीक है, अब मैं इसे ऐसे क्लोज करता हूँ। अगर इस, अभी मैं इसे रन एंटर करूँ तो यहाँ पर तुम देख सकते हो कितनी ईजीली चीज़ें आ गई हैं। तो इवाल फंक्शन का काम बहुत आसान होता है और मैंने ऑलरेडी तुम्हें इसे स्ट्रिंग्स वगैरह के लिए भी यूज़ करके दिखाया, उम्मीद है तुम्हें याद होगा। लेकिन अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, इसको हटा के टपल लिख देता हूँ सिर्फ। यहाँ पर मैंने टपल लिख दिया। अब एक चीज़ देखते हैं हम यहाँ पर, मान लेते हैं मेरे पास आ, मेरे को कुछ डिजिट्स एंटर करवाने हैं, मान लेते हैं टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी इतने मेरे को स्टोर करने हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, टेन लिख देता हूँ, फिर ट्वेंटी कर देता हूँ, फिर थर्टी कर देता हूँ, फिर फोर्टी कर देता हूँ। अब एंटर करता हूँ तो यहाँ पर तुम देख रहे होगे कि यहाँ पर वन अलग आ रहा है, ज़ीरो अलग आ रहा है, कॉमा अलग आ रहा है, ठीक है ना। तो ये मैंने पिछली बार भी बताया था, लेकिन फिर भी मैं इस बार बता देता हूँ कि अगर मैं यहाँ पर इस तरह से भी लिखूँ तो भी ये सही से काम नहीं कर रहा है, तो मेरे को इवाल फंक्शन का यूज़ करना होगा। और मैं अभी अपने घर आया हूँ तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ है क्योंकि मैं जॉइंट फैमिली में रहता हूँ। तो अब तुम यहाँ पर देख रहे हो कि मैंने क्रिएट करना तो सिखा दिया, अभी एक्सेस करने का सीखते हैं, ठीक है। तुम ऑलरेडी सीख चुके हो, लेकिन फिर भी मैं और अच्छे से एक्सप्लेन करके बताऊंगा क्योंकि मैं सब कुछ इतना डिटेल में बताता हूँ, इसलिए तो मेरी वीडियोज़ इतनी लंबी लंबी रहती हैं। तो हम देख चुके हैं यहाँ पर कि हम टपल्स को क्रिएट कैसे करते हैं। अभी हम एक्सेसिंग के लिए कुछ चीज़ें देखने वाले हैं, वही पुरानी चीज़ें जो कि ये इंडेक्सिंग, स्लाइसिंग, ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम इंडेक्सिंग के बारे में देखते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको पहले हटाता हूँ और खुद एक टपल डिफाइन कर लेता हूँ। और टपल डिफाइन करने के लिए मैं यहाँ पर कुछ एलिमेंट्स डाल देता हूँ। क्या डाल रहा हूँ, हाँ ठीक है। तो यहाँ पर मैंने कुछ चीज़ें डाल दी है अपने टपल में, पता नहीं क्या क्या है। खैर अब यहाँ पर मैं तुम्हें इंडेक्सिंग दिखाता हूँ। इंडेक्सिंग बस वही है जो तुम स्ट्रिंग्स में पढ़ते आ रहे थे, जो तुम लिस्ट में पढ़ते आ रहे थे, वही फॉरवर्ड इंडेक्सिंग, वही बैकवर्ड इंडेक्सिंग। तो यहाँ पर मैं तुम्हें दिखाता हूँ, अगर मैं यहाँ पर जीरो लिखूँ तो क्या होता है। तो यहाँ पर तुम समझ चुके हो कि यहाँ पर जो इसका इंडेक्स है वो जीरो है, यहाँ पर ये वन है और यहाँ ये टू है। सिमिलरली अगर हम बैकवर्ड इंडेक्सिंग की बात करें तो ये माइनस वन है, ये माइनस टू है और ये माइनस थ्री है। फॉरवर्ड इंडेक्सिंग जीरो से लेकर एन माइनस वन तक चलती है, एन जिसमें कि लेंथ ऑफ the tuple है, ठीक है, और या फिर लिस्ट है या फिर जो भी डेटा टाइप हम यूज कर रहे हैं। और बैकवर्ड इंडेक्सिंग माइनस वन से माइनस एन तक चलती है, ठीक है। ये था काम। और यहाँ पर स्लाइसिंग क्या होती है, स्लाइसिंग वही कि चलो यहाँ पर पहले इंडेक्सिंग ही तुम्हें यहाँ पर प्रिंट करके दिखाता हूँ। अगर मैं मान लेते हैं ये जो 344 यहाँ पर लिखा हुआ है तो इसका इंडेक्स फॉरवर्ड इंडेक्सिंग क्या हो गया, ये जीरो और वन, ठीक है। तो फॉरवर्ड इंडेक्सिंग में ये वन हो गया, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा वन, यहाँ मैंने वन लिख दिया और ये पी क्यों आ गया, इसको हटाता हूँ, हाँ ठीक है। अब अगर मैं इसे रन करूँ तो यहाँ पर तुम देख सकते हो 344 आ गया। अब अगर वन के जगह मैं यहाँ पर इसको हटाता हूँ और टू कर देता हूँ, सॉरी मेरे को बैकवर्ड इंडेक्सिंग में अब देखना है, ठीक है। तो ये माइनस वन, ये माइनस टू, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा माइनस टू।
यहाँ तुम देख सकते हो ये वापस 34 आ गया, सॉरी 344 आ गया। तो ये था इंडेक्सिंग। अब हमें देखना है स्लाइसिंग, ठीक है। स्लाइसिंग में क्या होता है कि हम एक रेंज ऑफ वैल्यूज़ को उठाते हैं, तो उसके लिए हमें, मैं काम करता हूँ कि यहाँ पर कुछ और वैल्यूज़ डाल देता हूँ। यहाँ मैंने कुछ और वैल्यूज़ डाल दी, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ से लेकर चीज़ों को, सॉरी यहाँ से लेकर मैं यहाँ तक की चीज़ें उठा के दिखाता हूँ तुम्हें, ठीक है। तो उसके लिए स्लाइसिंग में क्या होता है, स्टार्ट वैल्यू, स्टॉप वैल्यू और स्टेप वैल्यू, वही पुरानी चीज़ें। तो यहाँ पर मैं स्टार्ट वैल्यू में क्या करता हूँ, मैं आ, क्या लिखूंगा यहाँ पर जीरो और वन, ठीक है। तो यहाँ पर मैं वन लिखूंगा और उसके बाद फिर वन से लेकर मेरे को यहाँ तक की चीज़ें उठानी थी, तो वन, टू और थ्री, और उसके बाद एक ज़्यादा लिखते हैं, हमें पता है, ठीक है। तो थ्री और फोर, तो हम यहाँ पर फोर लिखने वाले हैं, फोर। और यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट वन ऑलरेडी रहता है, तो मैं इसे लिखना है तो लिखो, नहीं लिखना मत लिखो, ठीक है। अगर मैं इसे रन करूँ तो यहाँ पर तुम देख सकते हो यहाँ से यहाँ से यहाँ तक की चीज़ें उठ के आ गई हैं, ये वही काम कर रहा है, ठीक है। और अगर यहाँ पर तुम्हें मैं स्टेप वैल्यू का एक बार फिर से बता देता हूँ, ऑलरेडी मैंने तुम्हें बहुत बार बताया, लेकिन फिर से बता देता हूँ। तो मैं यहाँ पर अगर टू डालूँ तो यहाँ पर टू से इंक्रीमेंट होंगी ये जो इंडेक्सेस है, इंडेक्सेस हैं। तो यहाँ पर अगर वन लिखा हुआ है, ठीक है, तो पहले वन वाली जो वैल्यू होगी वो आएगी, उसके बाद वन प्लस टू, टू क्यों, प्लस टू क्यों, क्योंकि यहाँ पर टू है, ठीक है। तो वन प्लस टू क्या हो गया, थ्री हो गया। तो थ्री इंडेक्स पे जो चीज़ है वो आएगी। फिर बाद में अब आगे तो जा नहीं पाएगा ना, क्योंकि यहाँ पर ये थ्री तक ही रुक रहा है, मतलब फोर में ही रुक जा रहा है, तो ये थ्री तक ही रह रहा है। अब आगे और होता तो ये और plus two plus two plus two ऐसे इंडेक्सेस वाले चीज़ों को, एलिमेंट्स को वो उठाकर लाता अपने पे। तो यहाँ पर दो चीज़ें आएंगी बस, देखो यहाँ पर तुम देख सकते हो दो चीज़ें आ रही हैं। और यहाँ पर बाय डिफॉल्ट क्या होता है, वन होता है, ठीक है। वन रहेगा तो फिर कोई चेंज नहीं आएगा इसमें, जैसा का तैसा ही रहेगा, ठीक है। और यहाँ पर अगर तुम इस चीज़ को ना लिखो तो भी ये समझ जाएगा कि इधर ज़ीरो लिखा हुआ है, तो ये ज़ीरो से चीज़ों को उठाएगा, देख रहे होगे तुम यहाँ पर। और अगर इस चीज़ को ना लिखो तो ये समझ जाएगा कि अब तुम एंड तक की चीज़ें, यानी जहाँ पर खत्म हो रहा है ये टपल, वहाँ तक की चीज़ों को उठा रहे हो। अगर तुम यहाँ पर रन करो तो देखो कि यहाँ पर ये पूरा का पूरा टपल उठ के आ गया। और यहाँ पर वन तुम्हें लिखना है ना, नहीं लिखना है मत लिखो, ठीक है। देखो अभी भी कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, तो सब कुछ सही जा रहा है अभी, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पर ये फॉरवर्ड इंडेक्सिंग के बारे में बताऊँ तो फॉरवर्ड इंडेक्सिंग का तुम देख सकते हो, मान लेते हैं यहाँ पर मैं वन से उठा रहा हूँ, सॉरी बैकवर्ड इंडेक्सिंग, ठीक है। तो यहाँ पर मैं वन तक की चीज़ें लूँगा, ठीक है, कहाँ से, माइनस वन और माइनस टू तक, ठीक है। ये मतलब अगर मेरे को यूज़ करना है तो या तो मैं सिर्फ फॉरवर्ड इंडेक्सिंग यूज़ करूँ या फिर मैं सिर्फ बैकवर्ड इंडेक्सिंग यूज़ करूँ, इस तरह से स्लाइसिंग में। तो अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ से लेकर इन दोनों वैल्यूज़ को उठाता हूँ, ठीक है, इन दोनों वैल्यूज़ को उठाता हूँ मैं। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, ज़ीरो, सॉरी ज़ीरो नहीं है ये, ये क्या है, माइनस वन, माइनस टू और माइनस थ्री, तो और माइनस फोर। तो मैं कहाँ से कहाँ तक की वैल्यूज डालूंगा, मैं यहाँ पर डालूंगा माइनस टू से लेकर माइनस फोर, ठीक है। तो यहाँ पर मैं डालूंगा माइनस टू और फिर यहाँ पर डालूंगा माइनस फोर, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पर बैकवर्ड इंडेक्सिंग यूज़ कर रहा हूँ तो तुम्हें ध्यान रखना है कि यहाँ पर तुम्हें माइनस वन यूज़ करना है हमेशा। अब अगर रन करूँ तो यहाँ पर तुम देख सकते हो ये दोनों वैल्यूज़ आ गई हैं। तो इस तरह से फॉरवर्ड इंडेक्सिंग और बैकवर्ड इंडेक्सिंग काम कर रही हैं, काफ़ी अच्छा हो गया ये।
और तुम यहाँ पर एक चीज़ और नोटिस कर रहे होगे कि देखो क्योंकि ये उल्टा चल रहा है तो यहाँ पर ये वाली वैल्यू, ये वाली जो वैल्यू है वो पहले आई और फिर ये वाली वैल्यू उसके बाद आई। तो मैं सी, अगर सीधा सीधा प्रिंट करना तो तुम यूज़ कर सकते हो किसका, फॉरवर्ड इंडेक्सिंग का। चलो ठीक है, ये काम हो गया, आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास आता है मेंबरशिप ऑपरेटर, ठीक है। मेंबरशिप ऑपरेटर मैंने तुम्हें ये भी ऑलरेडी बताया, देखो सारी चीज़ें यहाँ पर रिपीट हो रही है तो इसलिए तुम्हारे लिए ये चैप्टर काफ़ी ईजी होगा। तो मेंबरशिप ऑपरेटर क्या होता है, इन और not in, ठीक है। तो ये मेरे को रिटर्न करके देता है कि कोई भी एक एलिमेंट जो है वो हमारे सीक्वेंशियल डेटा टाइप में है या नहीं। तो अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ, जैसे कि मैं अगर 76 लिखूँ, 76 इन ए, ठीक है, तो यहाँ पर ये मेरे को ट्रू या फॉल्स रिटर्न करके देगा। तो यहाँ पर मेरे को ये ट्रू रिटर्न करके दे रहा है, इसका क्या मतलब है कि 76 नाम का जो एलिमेंट है वो इस टपल में प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये था इन और not in का। Not in का भी लो देख लो तुम, सब कुछ दिखाना पड़ रहा है, पता नहीं क्यों गुस्सा आ रहा है। रन करूं तो ये फॉल्स आ गया। हाँ, तो तुम समझ गए हो कि फॉल्स क्यों आ रहा है, क्योंकि अगर ये यहाँ पर अगर इसमें हो, नहीं होगा, ये कह रहा है क्या कि 76 इसमें नहीं है, तो क्या ये सही कह रहा है? नहीं, ये गलत कह रहा है, इसलिए यहाँ पर ये फॉल्स आ गया, ठीक है। तो ये इस तरह से मेंबरशिप ऑपरेटर काम कर रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब और क्या चीज़ें थी, कॉन्कैटेनेशन था और रेप्लिकेशन था, ठीक है। तो मैं काम करता हूँ, सबसे पहले इसको थोड़ा छोटा कर लेता हूँ। छोटा करने के लिए मैं इसे दो एलिमेंट्स यहाँ से हटा लेता हूँ, ठीक है। और एक और यहाँ पर लिस्ट बना देता हूँ, सॉरी टपल बना देता हूँ जिसके एलिमेंट्स ये रहें, ठीक है। अब मैं पहले तुम्हें दिखाता हूँ कि कॉन्कैटेनेशन क्या होता है। कॉन्कैटेनेशन यानी हम दो टपल्स को आपस में जोड़ दें, ठीक है। इस तरह से आपस में आराम से जोड़ सकते हैं। अगर मैं इसे भी रन करूँ, देखो रन करने से पहले यहाँ पर दो कॉमा है। अब मैं इसे रन करूँ अगर, तो यहाँ पर तुम देख रहे होगे कि ये दोनों जुड़ चुके हैं। बस ए प्लस बी लिखा और ये दोनों टपल्स जो हैं वो आपस में जुड़ चुके हैं, सिमिलर लिस्ट से। और रेप्लिकेशन क्या होता है, रेप्लिकेशन मान लेते हैं कि अगर मेरे पास ये जो बी है, ठीक है, इसमें अगर मैं बी इंटू फोर कर दूँ तो ये मेरे को क्या कर देगा कि इन्हीं तीनों एलिमेंट्स को चार बार कर देगा एक ही, मतलब ये जो लिस्ट है, सॉरी ये जो टपल है इसी में, ठीक है। अगर मैं इसे रन करूँ, सॉरी अगर मैं, क्योंकि मैं इसको सेलेक्ट करके रन कर रहा हूँ, ठीक है, तो ये मेरे को इतने कोड का ही मेरे को आउटपुट दे रहा है, ठीक है। तो ये सिलेक्शन मैं पहले हटा देता हूँ। अगर अभी इसे रन करूँ तो यहाँ पर तुम देख सकते हो कि इन्हीं तीनों को इसने चार बार लिख के दिया, एक, दो, ये तीन और ये चार, ठीक है। तो ये इस तरह से काम कर रहा है। तो देखो अभी तक तुमने सब कुछ देख लिया कि क्या क्या कैसे कैसे ये लिस्ट से सिमिलर है बहुत ज़्यादा, लेकिन अब तुम्हें ये देखना है कि ये किस किस तरह से लिस्ट से अलग है। तो ऑलरेडी मैंने तुम्हें शुरू में ही बताया था क्योंकि ये इम्यूटेबल है, ठीक है। यहाँ पर तुम किसी एक एलिमेंट को उठा के चेंजेस नहीं कर सकते, इसलिए ये इम्यूटेबल है। तो इस तरह से ये लिस्ट से अलग है। हाँ। तो अभी यहाँ पर तुम देख रहे हो कि मेरे पास एक टपल है और टपल के अंदर एक लिस्ट है। अभी तक मैंने तुम्हें क्या बताया कि टपल जो है वो इम्यूटेबल है, यानी कि टपल के अंदर वाली चीज़ें हम एलिमेंट जो है वो स्टोर नहीं कर सकते, लेकिन लिस्ट की चीज़ें तो हम सॉरी लिस्ट की जो चीज़ें है वो तो हम चेंज कर सकते हैं ना। अब टपल का कोई एक एलिमेंट मान लेते हैं कि मुझे ए ऑफ वन अगर हटाकर, सॉरी ए ऑफ वन को हटाकर मेरे को सिर्फ एक, एक इंटीजर रखना है वन, ठीक है। तो ये तो मैं कर सकता हूँ ना। अगर मैं यहाँ पर प्रिंट करके तुम्हें दिखाऊँ, प्रिंट कर रहा हूँ किसको, यहाँ पर मैं प्रिंट कर रहा हूँ ए को। अगर मैं अभी से प्रिंट रन करके दिखाऊँ, ठीक है, तो यहाँ पर तुम्हें एक एरर मिल रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है, ज़रा मैं इसको दिखाऊँ। हाँ, तो ऐसा क्यों हो रहा है, लाइन नंबर टू में एरर है, ठीक है, ये रहा लाइन नंबर टू। और ये एरर इसलिए आ रहा है क्योंकि हमारा जो टपल है वो इम्यूटेबल है, ये बार बार मैं मुझे बोलना पड़ रहा है। तो अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं इस लिस्ट में चीज़ें चेंज करने की कोशिश करता हूँ। तो एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पर इस ज़ीरो को चेंज करके वन करने की कोशिश करता हूँ। तो इसका जो इंडेक्स है वो क्या है, ज़ीरो वन टू, ठीक है। तो यहाँ पर मैं टू लिख देता हूँ और अगर मैं इसे अभी रन करूँ तो तुम देख सकते हो यहाँ पर चीज़ें चेंज हो गई है, ठीक है। इसका मतलब है कि हम लिस्ट में चेंजेस कर पा रहे हैं क्योंकि हम लिस्ट जो है वो म्यूटेबल है, ठीक है। तो हम चेंज किसमें कर रहे हैं, हम लिस्ट में कर रहे हैं, ठीक है। तो हम चेंज कर रहे हैं लिस्ट में और लिस्ट इन लिस्ट जो है वो म्यूटेबल है, इसलिए हमारा जो चेंज है वो हो पा रहा है। लेकिन हम अगर चेंजेस करते किसमें, टपल में, तो टपल में चेंज करने के लिए हमें इस पूरे चीज़ को हटाकर करना पड़ता, ठीक है। इस पूरे चीज़ को हटाकर अगर मैं कुछ चेंजेस करूं, यानी कि अगर मैं ये करूं, इसका मतलब है कि अभी हम चेंजेस कर रहे हैं टपल में, तो टपल जो है वो इम्यूटेबल है। अब जो क्या है, टपल क्या करेगा, अब मेरे को ये एरर देगा, ठीक है। और अगर तुम्हें इसे थोड़े और डिटेल में समझना है तो मैं तुम्हें बता सकता हूँ। देखो, अगर मैं यहाँ पर आईडी फंक्शन का यूज़ करूँ, अगर मैं आईडी लिखूँ, आईडी क्या देता है, आईडी मेरे को इसके अंदर के वेरिएबल का एड्रेस देता है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर सिर्फ ए लिखूँ तो ये मेरे को ये बताएगा, सॉरी पहले इसको मैं कमेंट आउट कर लेता हूँ। अब ये मेरे को बताएगा कि ये जो ए है उसका मेमोरी एड्रेस ये है, ये इसका एड्रेस है, ठीक है, समझ गए तुम। और अगर मैं यहाँ पर इंडिविजुअल चीज़ों की भी एड्रेस लिखूँ, यहाँ पर मान लेते हैं वन लिख दूँ, ठीक है, तो ये वाली चीज़ इन इस जो ये जो लिस्ट है इस पूरे लिस्ट का ये एड्रेस बता रहा है मेरे को, ठीक है। ये देखो इस पूरे लिस्ट का एड्रेस आ गया। तो अभी क्या हो रहा है ना कि मैं यहाँ पर, क्योंकि टपल इम्यूटेबल है तो इस एड्रेस वाली चीज़ को मैं चेंज नहीं कर सकता। लेकिन अगर यहाँ पर मैं मान लेते हैं यहाँ पर ज़ीरो की जो एड्रेस है वो क्या है, ज़ीरो वन टू, ठीक है, तो यहाँ पर मैं टू लिखता हूँ। तो अगर मैं यहाँ पर अभी से रन करूँ तो इस वाले एड्रेस की चीज़ मैं चेंज कर पाऊँगा। क्यों? क्योंकि ये जो है एक लिस्ट है, समझ गए। अब ये जो मेमोरी एड्रेस है इसको पता है कि इसके अंदर क्या है, लिस्ट है, मतलब ये किसको रेफर कर रहा है, लिस्ट को रेफर कर रहा है। तो लिस्ट को तो हम चेंजेस कर पाएंगे ना, तो इसलिए हम लिस्ट में चेंजेस कर पाते हैं और टपल में चेंजेस नहीं कर पाते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था और मैंने तुम्हें इसे बता दिया। चलो अभी हमारे पास जो टॉपिक है वो है ट्रैवर्सिंग अ लिस्ट का। तो ट्रैवर्सिंग अ लिस्ट मतलब तुम्हें अब तक मैंने बहुत बार बताया कि ट्रैवर्सिंग मतलब उसके हर एक किसी भी सीक्वेंशियल डेटा टाइप में हर एक एलिमेंट को एक्सेस करना और एक एक करके, ठीक है, और यूजर को ये दिखाना कि हमने एक एक करके एक्सेस किया, उसके लिए हम उसके बीच में एक एक सिंबल लगा लेते हैं। तो चलो मैं इसको हटाता हूँ और इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर देता हूँ। इसको सिंप्लीफाई इतना करूँगा कि ये ज़ीरो हो जाए। चलो ठीक है, अब एक एक करके एलिमेंट्स को एक्सेस करना है तो उसके लिए मैं यहाँ पर लूप्स का यूज़ करूँगा, ऑब्वियस है, ठीक है। तो फॉर I इन, अब यहाँ पर मैं ए करूँगा, ठीक है, मैंने तुम्हें बताया था फॉर लूप का बताया ही था, तुम सीख चुके होगे अब तक। तो यहाँ पर फॉर I इन और उसके बाद फिर मैं प्रिंट करना चाहूँगा आई को, ठीक है। अब मैं आई को प्रिंट कर रहा हूँ तो यहाँ पर पहले पहले मैं तुम्हें ये दिखाता हूँ। तो तुम यहाँ पर देख रहे हो कि एक एक करके इसके एलिमेंट्स आ रहे हैं, और क्योंकि यहाँ पर एक एक करके एलिमेंट्स आ रहे हैं तो मैं काम करता हूँ कि यहाँ पर एंड में भी मैं लगा सकता हूँ, या फिर चलो मैं नीचे लगा लेता हूँ। नीचे मैं यहाँ पर कोई एक सिंबल लगा लेता हूँ, ये सिंबल मैंने लगा लिया तो अब मेरे को ये बता देगा कि हम एक एक करके एलिमेंट्स को एक्सेस कर रहे हैं, ठीक है, पता चल रहा है तुम्हें। तो ये था ट्रैवर्सिंग। और जब मैं तुम्हें लिस्ट पढ़ा रहा था उस टाइम मैंने तुम्हें एक प्रोग्राम बताया था जिसमें मैंने तुम्हें एक एक करके यहाँ पर जो एलिमेंट्स आ रहे हैं, ठीक है, तो इसमें मैंने एक ऐसा प्रोग्राम बनाया था जो मैंने तुम्हें इस तरह से लिखवाया था कि the element eight और उसके बाद जो फॉरवर्ड इंडेक्सिंग था वो लिखा हुआ आता था, और बैकवर्ड इंडेक्सिंग था एंड, और उसके बाद फिर बैकवर्ड इंडेक्सिंग जो था वो लिखा हुआ आता था, और उसके बाद जो उस इंडेक्स पर जो चीज़ है वो लिखा हुआ आता था, ठीक है। तो वो प्रोग्राम तुम्हें याद होगा, तुम्हारे बुक्स में भी है। तो ये सिमिलर प्रोग्राम लिस्ट टपल्स के लिए भी है, तो अब मैंने तुम्हें उसमें बताया था तो एकदम सिमिलर है, ठीक है। तो तुम बना सकते हो खुद से और तुम्हें बनाना चाहिए अभी, ठीक है। अब देखो हमारे पास क्या है, और अब हमारे पास है Tuple Operations. ऑपरेशंस में क्या क्या आएंगे, वही चीज़ें जो इंडेक्स, स्लाइसिंग, और सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी, सबसे पहले हम बात करते हैं ज्वाइनिंग की, ठीक है। तो टपल्स को हम कॉन्कैटिनेशन मैंने तुम्हें ऑलरेडी बताया था कि टपल्स हम जोड़ सकते हैं, ठीक है। अब तुम अगर टपल जोड़ रहे हो तो टपल्स में तुम टपल्स ही जोड़ सकते हो, कॉन्कैटिनेशन जो तुम कर रहे हो तो उसके लिए तुम्हें सेम डेटा टाइप चाहिए होगा हमेशा, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर जैसे कि ये है, ठीक है, तो यहाँ पर मैं अगर C is equals to A plus, अब यहाँ पर मैं कोई एक नंबर लिख दूँ, ठीक है, तो क्या ये रन हो पाएगा? देखो यहाँ पर ये एरर बता रहा है, इसके जगह पे कोई एक ये लिख दूँ, ठीक है, अब क्या होगा, देखो अभी भी एरर आ रहा है, इसके जगह पे कोई एक लिस्ट लिख देता हूँ, तो क्या ये लिस्ट में काम कर पाएगा? क्योंकि मैंने बोला सिर्फ तुम टपल में टपल जोड़ सकते हो, तो इसलिए यहाँ पर भी ये एरर आएगा, ठीक है। तो ये था ज्वाइन करने का। और हाँ, अगर तुम्हें एक सिंगल एलिमेंट भी ज्वाइन करना है इससे, मैंने तुम्हें बताया था कि सिंगल एलिमेंट तुम किस तरह से बनाओगे, ठीक है। अगर तुम यहाँ पर ये लिखते हो तो इसका मतलब ये इंटीजर ही हो गया, ठीक है। कौन सी चीज़ यहाँ पर, ये चीज़ यहाँ पर इंटीजर है। अगर बेसिक मैथ तुम्हें पता हो, इवेल्युएट कर दे इसको, तो ये एक इंटीजर कहलाएगा। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर सिर्फ एक कॉमा अगर यूज़ करूँ तो अब ये एक टपल बन गया, और अगर मैं इसको प्रिंट करवाऊँ तो फिर मेरे को ये प्रिंट करके देगा ढंग से, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको प्रिंट करवाता हूँ, सॉरी, हाँ, अभी अगर मैं इसे प्रिंट करवाऊँ तो देखो यहाँ पर बहुत सही तरीके से मेरे को मिल गया आउटपुट। और रेप्लिकेटिंग का भी मैंने तुम्हें बताया था तो वो भी है, और स्लाइसिंग का भी मैंने तुम्हें ऑलरेडी बता दिया था। अब आता है कंपेयरिंग टपल्स, ठीक है। कंपेयर कैसे करते हैं टपल्स को, यहाँ पर तो नहीं लिखा, कोई बात नहीं। तो टपल्स को कंपेयर कैसे करते हैं, तो टप, टपल्स तुम्हें पता होगा कि हम रिलेशनल ऑपरेटर्स यूज़ करते हैं, तो उसके लिए हम एक काम करते हैं, एक और टपल यहाँ पर बना लेते हैं। अब यहाँ पर मैं कुछ वैल्यू स्टोर करता हूँ, एट, ये ये, ठीक है। यहाँ पर मैंने कुछ वैल्यू स्टोर कर ली। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि इनको मैं कंपेयर करके देखता हूँ। अब कंपेयर वो कैसे करता है, किस बेसिस पे करता है, वो आस्की कोड्स के बेसिस पे करता है, ठीक है।
तो अब मैं क्या करता हूँ, इनको कंपेयर करके देखता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सी लिखा हुआ है, तो अब मैं क्या करता हूँ, A equals to equals to B कर देता हूँ, ठीक है। तो इक्वल टू इक्वल टू का मतलब क्या है, तुम्हें पता है कि ये दोनों इक्वल है या नहीं, ये पूछ रहा है। अगर इक्वल है तो ये ट्रू प्रिंट करो, नहीं है तो फिर नो प्रिंट करो। तो ये फॉल्स कर रहा है, फॉल्स कह रहा है, यानी कि दोनों इक्वल नहीं है, ठीक है। अब ग्रेटर देन वाली चीज़ को देख लेते हैं। अब मैं यहाँ पर कहना चाह रहा हूँ कि ए जो है वो बड़ा है बी से। अब ये क्या करेगा, ट्रू प्रिंट करेगा। क्यों, देखो पहले यहाँ पर देखो ट्रू प्रिंट कर रहा है, तो ये क्या करता है, ये पहली एक एक करके वैल्यूज को चेक करता है, ठीक है। तो अगर इसने शुरू वाली वैल्यू इसने चेक कर ली, ठीक है, यहाँ से इसने पहली वैल्यू उठाई, यहाँ से इसने पहली वैल्यू उठाई, तो पहली वैल्यू जो 76 है वो ऑब्वियसली बड़ी है, इसलिए यहाँ पर ए जो है वो बड़ा है, ठीक है। और मैं क्या करता हूँ यहाँ पर अब यहाँ पर नंबर ऑफ एलिमेंट्स बढ़ा देता हूँ, ठीक है, सॉरी हाँ, तो यहाँ पर मैंने नंबर ऑफ एलिमेंट्स बढ़ा दिए हैं। तो यहाँ पर क्या ये लेंथ के बेसिस पे कुछ करता है, यहाँ पर अगर मैं इसे अभी रन करूँ तो अभी ये ट्रू कह रहा है, यानी कि भले ही इसका इसमें तुम कितने हज़ारों एलिमेंट्स भर दो और इसमें एक एलिमेंट भी भरो, ठीक है, तो भी ये जो है वो छोटा हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर मेरे को नहीं, यहाँ पर मैं मेरे को इसकी एलिमेंट्स नहीं बढ़ाने चाहिए थे, मेरे को यहाँ पर एलिमेंट्स बढ़ाने चाहिए थे, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने ये चीज़ें बढ़ा दी। अब अगर मैं इसे अभी रन करूँ तो भी ये ट्रू कह रहा है, ठीक है, यानी कि नंबर ऑफ एलिमेंट्स से फ़र्क नहीं पड़ता कि किसके एलिमेंट्स बड़े हैं, किसके एलिमेंट्स ज़्यादा हैं, वो एक एक करके वैल्यूज़ को चेक करता है, ठीक है। तो पहली वैल्यू इसको जैसे ही बड़ी मिल गई, ठीक है, तो वो बड़ा हो गया। लेकिन अब यहाँ पर दोनों मान लेते हैं कि सेम वैल्यूज़ होते हैं, ठीक है, ठीक है, यहाँ तक कि ये सेम है। अभी यहाँ पर लेंथ को ही ऑब्वियसली ज़्यादा प्रायोरिटी देगा, क्योंकि यहाँ पर ये बड़ा है ना, क्योंकि और भी यहाँ पर चीज़ें हैं लेकिन यहाँ पर और चीज़ें नहीं है, तो ये क्या कहेगा, ये बी बड़ा है, तो यहाँ पर ये फॉल्स आ जाएगा। देखो यहाँ पर ये फॉल्स आ गया है। तो इस तरह से कंपैरिजन काम करता है, काफ़ी सिंपल था। और अल्फ़ाबेट्स के लिए भी ये काम करेगा, किस बेसिस पे, आस्की कोड्स वाले बेसिस पे, ठीक है। अब यहाँ पर हमारे पास एक अच्छी चीज़ आती है जिसे हम कहते हैं अनपैकिंग टपल्स। अब ये तुम्हारे लिस्ट में नहीं था, स्ट्रिंग्स में नहीं था, तो अनपैकिंग टपल्स क्या होते हैं? तो देखो अभी हमारे पास जो पैकिंग आ रहा है, सॉरी अनपैकिंग आ रहा है, तो अनपैकिंग आ रहा है तो हमारे पास साइज की बात है कि हमारे पास पैकिंग नाम की भी कोई चीज़ होगी, ठीक है। तो अब देखो, तो अब देखो यहाँ पर मैं इन चीज़ों को पहले हटाता हूँ। तो किसी सेट ऑफ वैल्यूज से जब हम कोई एक टपल बनाते हैं तो उसे हम पैकिंग कहते हैं, ठीक है। इस एलिमेंट, इस एलिमेंट और इस एलिमेंट को मिलाकर हमने पैक कर दिया और इसे किसी वेरिएबल में असाइन कर दिया, ऐसे हम एक टपल बना रहे हैं तो इसको हम पैकिंग कहते हैं। और इसका उल्टा, इसका उल्टा क्या होगा, किसी एक टपल में से चीज़ों को बाहर निकालना, ठीक है, ये अलग हो गया, ठीक है, ये अलग, ये अलग, ये अलग, इस तरह से चीज़ों को बाहर निकालना, इसे हम कहते हैं अनपैकिंग, ठीक है। यही है, मतलब इस ये जो है ये और ये जो पैरेंथेसिस है, समझ लो कि ये डब्बे हैं, ठीक है, और यहाँ पर इसमें हम चीज़ों को डाल रहे हैं तो ये पैकिंग हो गया, और इन डब्बों को निकाल रहे हैं, मतलब डब्बे हटाकर चीज़ों को बाहर निकाल रहे हैं तो वो हो गया अनपैकिंग यानी अनबॉक्सिंग, ठीक है। तो वही वाली चीज़ें हैं।
तो हम अनपैकिंग कैसे करते हैं? देखो अनपैकिंग में हम क्या करते हैं कि हम जितने यहाँ पर हमारे पास एलिमेंट्स हैं उतने हम क्या करते हैं, वेरिएबल्स ले लेते हैं सबसे पहले। तो एक एक वेरिएबल में एक एक चीज़ें स्टोर करेंगे। तो यहाँ पर कितने एलिमेंट्स है, एक दो तीन एलिमेंट्स है, तो हम तीन वेरिएबल्स ले लेते हैं। कौन से, मान लेते हैं एक्स वाई जेड, ठीक है। तो X comma Y comma Z, इस तरह से हमने टपल के फॉर्म में लिख दिया। अब यहाँ पर हम इसे असाइन करेंगे किसको, ए को, समझ गए। तो अब यहाँ पर क्या होगा कि एक्स में चला जाएगा 76, वाई में चला जाएगा 0 और जेड में चला जाएगा 734। अगर अभी मैं इसमें प्रिंट करवाना चाहूँ एक एक करके चीज़ों को, ठीक है, मान लेते हैं एक्स को प्रिंट करते हैं, क्या प्रिंट होगा, 76, सही जा रहा है। वाई को प्रिंट करते हैं, क्या प्रिंट होगा, 0। अब मान लेते हैं जेड को प्रिंट करते हैं, क्या प्रिंट होगा, 734, 734, 734, ठीक है, आ गया 734। तो इस तरह से चीज़ें काम कर रही हैं। और, और हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हम इस चीज़ को एक टपल भी बना सकते हैं, ठीक है। इस चीज़ को एक टपल कैसे बनाएंगे, मान लेते हैं मेरे पास एक नया वेरिएबल है आर, ठीक है, और इसके अंदर मैं यहाँ पर इस तरह से x comma y comma z pass करवा सकता हूँ, वाई कॉमा जेड, इस तरह से मैंने ये पास करवा दिया। ये मेरे पास बन गया एक टपल। और यहाँ पर मैं डायरेक्ट अगर आर को प्रिंट करवाऊँ तो मेरे पास आसानी से एक टपल आ जाता है। आ गया, ठीक है, आ गया ना। और, और क्या चीज़ है यहाँ पर, तो हमारे पास यहाँ पर एक प्रोग्राम आ सकता है जहाँ पर वो मुझे बोले कि मेरे पास ये एक टपल दिया हुआ है और यहाँ पर वैल्यूज़ को स्वैप कर दो, यानी कि जीरो को पहले कर दो और 76 को उसके बाद कर दो, ठीक है। ये अगर मुझे बोले तो यहाँ पर मैं पैकिंग अनपैकिंग का काम कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर पहले क्या करता हूँ, यहाँ पर मैंने अनपैकिंग किया, अब मैं यहाँ पर पैकिंग कर रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर पैकिंग में क्या करता हूँ मैं, वाई यहाँ पर पहले लिख देता हूँ और इसके बाद यहाँ पर मैं एक्स लिख देता हूँ, बस काम खत्म। अगर मैं इसे अभी रन करूँ तो हमारे पास आर जो यहाँ पर टपल है उसमें मैंने चेंजेस कर दिए हैं, बस बहुत ईजी था। तो यहाँ पर तुम देख सकते हो मैंने यहाँ पर इस तरह से टपल जो है वो अरेंज करके रख दिया। और इसके जगह पे मैं क्या कर सकता था, यहाँ पर मैं डायरेक्ट टपल फंक्शन का भी यूज़ कर सकता था। तो देखो यहाँ पर मैं इसको सीक्वेंस में बना देता हूँ, यहाँ मैं इसको एक सीक्वेंस बना देता हूँ। खैर ये काम करने की ज़रूरत थी नहीं हमें, ठीक है। डायरेक्टली हमारा काम जब निकल जा रहा है तो हम इतना मेहनत क्यों करें। तो हम इस चीज़ को हटा देते हैं, यहाँ मैंने इसको हटा दिया, इसको भी मैंने हटा दिया, ठीक है। इसको हटाता हूँ, हाँ ठीक है। तो अब वापस ये कोड पहले जैसा बन गया, ठीक है। ये था अनपैकिंग। अब देखो डिलीट कैसे करते हैं टपल्स को, या फिर अगर मेरे को टपल के इंडिविजुअल एलिमेंट्स को डिलीट करना होगा तो वो कैसे करते हैं। तो अगर मेरे को सबसे पहले तो डिलीट करना हुआ तो उसके लिए मैं यहाँ पर डेल लिखूंगा, कोई भी चीज़ डिलीट करनी हुई हो तो यहाँ पर डेल ए कर दूंगा, ठीक है। अब अगर मैं ए को प्रिंट करवाना चाहूँ तो ये मेरे को बोलेगा ए तो है ही नहीं। देखो यहाँ पर ये कह रहा है ए तो है ही नहीं।
तो अब अगर मैं क्या करना चाहूँ, मैं अगर एक एलिमेंट को यहाँ पर से डिलीट करना चाहूँ तो वो नहीं हो पाएगा, ठीक है, टपल में, क्योंकि टपल में यहाँ पर तुम एक एक करके चीज़ों को डिलीट नहीं कर सकते। यहाँ पर मैं अगर मान लेते इस एलिमेंट को, इस एलिमेंट को यहाँ पर डिलीट करना चाहूँ तो इसका इंडेक्स मैंने यहाँ पर टू लिख दिया। अब अगर प्रिंट यहाँ पर प्रिंट करवाऊँ तो यहाँ पर तुम देख सकते हो यहाँ पर टपल क्या कर रहा है कि tuple object doesn't support item deletion, ठीक है, यहाँ पर डिलीट नहीं होते हैं इंडिविजुअल ऑब्जेक्ट्स, इंडिविजुअल एलिमेंट्स। अब हमारे पास दूसरा टॉपिक क्या आता है, Tuple Functions and Methods, ठीक है, ये लास्ट टॉपिक है। तो सबसे पहले तुम्हारे पास क्या है, लेन फंक्शन। लेन फंक्शन अभी तक मैंने तुम्हें बहुत बार यूज़ करके बताया, वो तुम्हें डायरेक्ट क्या करता है कि तुम्हारे टपल का लेन, लेन बताएगा, लेंथ यानी कि कितने एलिमेंट्स है उसमें ये बताएगा, ठीक है। अगर मैं इसे अभी रन करके दिखाऊं तुम्हें तो ये मेरे को बता रहा है थ्री, ठीक है, ये था लेन फंक्शन। दूसरा है मैक्स फंक्शन, जो कि तुमने लिस्ट में भी पढ़ा होगा, ये तुम्हें मैक्सिमम मतलब कि जो सबसे बड़ा एलिमेंट है तुम्हारे लिस्ट में या फिर टपल में वो बताएगा, ठीक है, ये फंक्शन, तो इसने ये बता दिया, ठीक है। और हाँ, तुम्हें ये ध्यान रखना है कि जब भी तुम इस तरह से मिनिमम या फिर मैक्सिमम का कंपैरिजन कर रहे हो तो तुम्हारे जो सीक्वेंशियल डेटा टाइप है जो कि लिस्ट है या फिर टपल है, तो फिर उसमें जो है वो सेम तरह की सेम डेटा टाइप की वैल्यूज होने चाहिए। मतलब अगर तुम इंटीजर्स डाल रहे हो तो सारे के सारे इंटीजर्स होने चाहिए। अगर तुम मतलब फ्लोट भी चलेगा उसमें तो इंटीजर्स और फ्लोट में कंपैरिजन हो सकता है। और अगर तुम यहाँ पर स्ट्रिंग डाल रहे हो तो सारे के सारे स्ट्रिंग होने चाहिए। अगर तुम यहाँ पर लिस्ट्स डाल रहे हो तो सारे के सारे लिस्ट होने चाहिए, टपल्स डाल रहे हो तो टपल्स होने चाहिए सारे के सारे, ठीक है, यानी कि सेम डेटा टाइप होना चाहिए। आ, अब यहाँ पर इंटीजर्स और फ्लोट डेटा टाइप में चीज़ें कंपेयर हो सकती हैं, ठीक है। तो मिन और मैक्स उसके लिए चल सकता है, वरना तुम्हें क्या करना होगा, सेम डेटा टाइप की चीज़ें डालनी होंगी। तो यहाँ पर उसी तरह से मिन भी है, यहाँ पर मैं मिन करता हूँ, ठीक है, अगर अभी से रन करूँ तो यहाँ पर तुम देख सकते हो जीरो आ गया। और उसके बाद हमारे पास उसी तरह से सम भी है, यहाँ पर अगर मैं सम लिख दूँ तो यहाँ पर इन सब का वो सम निकाल के देगा तुम्हें, देख रहे हो यहाँ पर तुम्हें सम निकाल के आ रहा है, इनका तुम सम कर लो। और इसके बाद है हमारे पास इंडेक्स, और इंडेक्स को इस तरह से नहीं यूज़ करते हैं। इंडेक्स को पहले कैसे यूज़ करते हैं, इंडेक्स को यूज़ करने के लिए तुम्हें पहले वेरिएबल का नाम लिखना होगा जो कि टपल है तुम्हारा, डॉट लगाना पड़ेगा, और उसके बाद फिर यहाँ पर तुम्हें इंडेक्स लिखना होगा, और उसके बाद तुम्हें यहाँ पर वो एलिमेंट को पास करना होगा, ठीक है, जिसकी इंडेक्स तुम जानना चाहते हो। जैसे मान लो कि ये यहाँ पर 734 लिखा हुआ है, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा 734। अब मेरे को इस चीज़ की इंडेक्स निकाल कर देगा, यहाँ पर ये मेरे को बता रहा है कि सेकंड इंडेक्स पे है, ठीक है, तो 0 1 और ये 2, ठीक है, सेकंड इंडेक्स पे है। तो इस तरह से ये काम करता है इंडेक्स मेथड जो है वो। तो चलो यहाँ पर से तुम एक प्रोग्राम तो यहाँ पर ये बना सकते हो कि अगर मैं तुम्हें कोई एक टपल दे दूँ, उसमें से मैं तुम्हें ये बताना चाहूँ कि ये अगर पूछूँ कि उस टपल में से सबसे बड़ा एलिमेंट कौन सा है, या फिर चलो ठीक है बड़ा एलिमेंट, सबसे बड़ा एलिमेंट कौन सा है और उसकी इंडेक्स क्या है, तो तुम ये तो निकाल ही सकते हो, ठीक है ना। तो अगर निकालना है तो तुम्हें अब यहाँ पर निकाल सकते हो इसे, वीडियो पॉज करो और ये प्रोग्राम बनाकर देख लो, अगर बनता है तो बहुत अच्छी बात है।
और अभी हमारे पास काउंट मेथड, ठीक है, तो काउंट मेथड क्या करता है कि काउंट जो है वो उस चीज़ को काउंट करता है कि वो कितने बार है तुम्हारे टपल में। तो 734 ये कितने बार है तुम्हारे टपल में, एक बार है यहाँ पर, इसलिए एक लिख रहा है। तो मान लेते हैं यहाँ पर मैं ज़ीरो कर देता हूँ और ज़ीरो को मैं दो तीन बार और यहाँ पर डाल देता हूँ। यहाँ पर मैंने zero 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 zero, ठीक है, ये कर दिया। अब अगर मैं इसे अभी रन करूँ तो यहाँ पर ये कह रहा है कि छः बार आ रहा है, छः बार आ रहा है, ज़रा काउंट कर लो। अब हमारे पास एक फंक्शन है जो कि है सॉर्टेड, ठीक है। सॉर्टेड हमेशा एक ही काम करता है। सॉर्टेड में हम कोई भी यहाँ पर सिक्वेंशियल डेटा टाइप डाल सकते हैं और वो हमें क्या रिटर्न करके देता है, वो हमें एक सॉर्टेड लिस्ट रिटर्न करके देगा, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर इसे रन करूँ, मतलब यहाँ पर ए डाल के अगर मैं इसे अभी रन करूँ, इसको, इस चीज़ को पहले हम यहाँ पर से हटाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर तुम्हें एक लिस्ट रिटर्न करके दे रहा है और ये सॉर्ट किया हुआ लिस्ट है, ठीक है। यहाँ पर असेंडिंग ऑर्डर में है चीज़ें, ठीक है। और यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, रिवर्स इक्वल्स टू, यहाँ पर देखो दो आर्ग्यूमेंट ये लेता है, रिवर्स इक्वल्स टू फॉल्स यहाँ पर ऑलरेडी लिखा हुआ रहता है बाय डिफॉल्ट, ठीक है। तो अगर मैं इसे अभी रन करूँ तो यहाँ पर कोई चेंजेस नहीं आएंगे, ये असेंडिंग ऑर्डर में ही है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर इस चीज़ को हटा के ट्रू कर दूँ, तो अगर मैं यहाँ पर इस चीज़ को हटा के ट्रू कर दूँ तो अभी क्या होगा, ये मेरे को रिटर्न, ये मेरे को डिसेंडिंग ऑर्डर में देगा, ठीक है। तो ये काम है सॉर्टेड का। और इसके बाद हमारे पास आता है टपल फंक्शन। टपल फंक्शन क्या करता है, वही सिमिलरली डेटा टाइप्स को चेंज कर देगा वो, ठीक है। यहाँ पर अगर तुम कोई एक सीक्वेंस डाल दो, सॉरी सीक्वेंस नहीं, यहाँ पर मैंने ये डाल दिया, अगर मैं इसको टपल में चेंज करके लिखना चाहूँ तो ये क्या ये कर पाएगा, देखते हैं। यहाँ पर मैं टपल में चेंज करता हूँ इसको, किसको, ए को। अगर मैं इसे अभी रन करूँ, ठीक है, तो यहाँ पर तुम देख रहे हो कि ये नहीं कर पा रहा है इंट को, ठीक है। तो यानी कि टपल के अंदर हमें कोई एक सीक्वेंशियल डेटा टाइप डालना पड़ेगा, तो इसे सीक्वेंशियल बना देते हैं, कोई बात नहीं, इसे नहीं, इसे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसे रन करके दिखाता हूँ, तो देखो यहाँ पर ये इस चीज़ को काम कर पा रहा है, ठीक है। तो टपल फंक्शन का ये काम होता है। अब देखो अभी तक मैंने तुम्हें क्या बताया कि हम टपल में चीज़ों को चेंज नहीं कर सकते, मतलब एलिमेंट्स को एक एक करके चेंज नहीं कर सकते हैं, लेकिन उसका इनडायरेक्ट तरीका भी होता है, ठीक है। हमारे पास दो इनडायरेक्ट तरीके हैं, कौन कौन से। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एक टपल मैं यहाँ पर लेता हूँ, ठीक है। ये क्या कर रहा हूँ मैं यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर मैंने ये एक टपल ले लिया, ठीक है। अब मैं यहाँ पर चीज़ों को चेंज करना चाहता हूँ, तो पहला तरीका तो मेरे पास ये है कि यहाँ पर मैं पैकिंग और अनपैकिंग का यूज़ करूँ, ठीक है। तो यहाँ पर तुम देख सकते हो, पहले मैं एक्स लूँगा, कॉमा वाई कॉमा जेड। यहाँ पर मैं क्या करा रहा हूँ, यहाँ पर मैं इसको अनपैकिंग करवा रहा हूँ, पहले अनपैकिंग और उसके बाद फिर मैं यहाँ पर ए लिखूंगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या होगा कि एक्स में फोर चला जाएगा, वाई में थ्री चला जाएगा और जेड में फाइव सिक्सटी एट चला जाएगा, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर पैकिंग करता हूँ। अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, ए में असाइन करता हूँ और ए इक्वल टू लिखूंगा और यहाँ पर मैं यहाँ पर एक्स लिखता हूँ, ठीक है, एक्स कॉमा, अब मैं यहाँ पर वाई के जगह पे क्या करता हूँ, एट कर देता हूँ और यहाँ पर जेड के जगह पे जेड ही रखता हूँ, ठीक है। ये कर दिया मैंने। अगर अभी मैं इसे रन करूँ, ओ तो मैंने यहाँ पर इसे प्रिंट करवाया ही नहीं है, प्रिंट करवाते हैं किसको, ए को, ठीक है। तो यहाँ पर आप तुम देख सकते हो कि हमारा जो ए था उसमें चेंजेस हो चुके हैं। कैसे चेंजेस हुए हैं, सबसे पहले यहाँ पर मैंने इसको असाइन किया ये एक टपल, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने इसकी अनपैकिंग की, ठीक है, मैंने यहाँ पर इसकी अनपैकिंग की तो यहाँ पर एक एक एलिमेंट्स एक एक वेरिएबल में आ गए। अब मैंने वेरिएबल को, अगर मैं चाहता तो यहाँ पर ये लिख सकता था कि y is equals to y is equals to eight, ये भी लिख सकता था, और यहाँ पर डायरेक्ट मैं y लिख देता, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से वैल्यूज चेंज करवाई और उसके बाद फिर मैं a में पूरी की पूरी a को मैं चेंज कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर तुम देख सकते हो कि a के किसी एक एलिमेंट को यहाँ पर मैं चेंज नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं पूरे के पूरे a को चेंज कर रहा हूँ, ठीक है। A पूरा का पूरा ये था, उसको मैं पूरा का पूरा चेंज करके हटा के ये लिख रहा हूँ, ठीक है। यानी कि मैं एक एलिमेंट को चेंज नहीं कर रहा हूँ। तो यहाँ पर ये इम्यूटेबल और इम्यूटेबल वाला कॉन्सेप्ट नहीं लगने वाला, समझ रहे हो तुम। पूरी की पूरी चेंज को यहाँ पर मैं, चीज़ को मैं यहाँ पर चेंज कर रहा हूँ। एक एलिमेंट अगर मैं उठा के यहाँ पर चेंज करता तो वो उसमें इम्यूटेबल और म्यूटेबल वाला कॉन्सेप्ट आ जाता। तो ये मैं कर सकता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरह से मैं यहाँ पर चीज़ों को चेंज कर सकता हूँ इंडिविजुअल एलिमेंट्स को टपल के ही अंदर। ये था पहला इनडायरेक्ट मेथड। और दूसरा इनडायरेक्ट तरीका ये था कि मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ कि ए को पहले मैं लिस्ट में चेंज कर लेता हूँ और फिर लिस्ट को फिर लिस्ट में चेंजेस करके उसके बाद फिर मैं उसको टपल में वापस चेंज कर लूँगा। तो यहाँ पर मैं ए इक्वल्स टू, ठीक है, लिस्ट कर लेता हूँ और लिस्ट के अंदर मैं इसको डाल लेता हूँ। अब ये क्या करेगा, ये इस चीज़ को एक लिस्ट में कन्वर्ट कर देगा। अब मैं यहाँ पर चेंजेस कर लेता हूँ। चलो यहाँ पर ए के सेकंड इंडेक्स पे मेरे को ज़ीरो चाहिए तो ये कर लेता हूँ मैं, ज़ीरो मैंने कर लिया। अब मैं यहाँ पर ए को टपल में चेंज कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने टपल लिख दिया और इसमें मैं ए को पास करवा रहा हूँ, ठीक है। अब मैं अगर इसे अभी रन करवाऊँ तो यहाँ पर तुम देख सकते हो चेंजेस हो गए, ठीक है। मैंने क्या किया, पहले इस टपल को लिस्ट में चेंज कर लिया। अब लिस्ट में तो मैं चेंजेस कर सकता हूँ ना, तो यहाँ पर मैंने लिस्ट में ये चेंज कर लिया। अब मैंने इस चीज़ को वापस से एक टपल में कन्वर्ट कर लिया। अब इस चीज़ को मैंने प्रिंट करवा लिया। तो ये दो तरीके थे। इसके बाद हमें पढ़ना था नेस्टेड टपल्स के बारे में। तो नेस्टेड टपल्स के बारे में ऑलरेडी मैं तुम्हें बता चुका हूँ कि अगर मेरे पास कोई टपल है उसके अंदर भी मैं किसी एक एलिमेंट को एज अ टपल डाल दूँ, मान लेते हैं यहाँ पर और भी एलिमेंट्स है हमारे पास, ठीक है। तो इसकी इस टपल के अंदर भी मैंने इस टपल को रखा हुआ है, ठीक है, इस टपल को यहाँ पर रखा हुआ है, तो ये एक नेस्टेड टपल बन गया, ठीक है, समझ रहे होगे तुम। और नेस्टेड टपल में चीज़ों को कैसे एक्सेस करते हैं, यहाँ पर पहले अंदर वाले टपल की जो इंडेक्स है वो मैं डाल देता हूँ वन, और उसके बाद अब मेरे को जिस एलिमेंट को एक्सेस करना है उसका मैं यहाँ पर इंडेक्स डाल दूंगा। मान लेते हैं यहाँ पर भी मैंने वन डाल दिया तो ये मेरे को 85 निकाल के देगा। अब इसको रन करो, देखो यहाँ पर ये 85 निकल के आ रहा है। तो ये सिंपल था नेस्टेड लिप्स नेस्टेड टपल्स का।
तो अभी तक तुमने देखा कि अभी तक सारे के सारे फंक्शंस काम कर रहे थे जब भी हम नेस्टेड टपल्स का यूज़ कर रहे थे, लेकिन कौन कौन से काम नहीं करेंगे। हम यहाँ पर अगर मिनिमम मैक्सिमम इनका अगर यूज़ करें तो वो काम नहीं करेंगे। क्यों नहीं कर रहे हैं? देखो यहाँ पर मिनिमम और मैक्सिमम का मेरे को अगर काम करवाना हुआ हो तो यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर अभी लिखूँ मिनिमम मैक्सिमम, तो उसके लिए मेरे को क्या चाहिए कि सारे जो डेटा टाइप्स हैं हर एक एलिमेंट्स के वो सेम होने चाहिए। अगर मैं अभी लिखूँ तो ये मेरे को क्या बता रहा है, यहाँ पर ये मेरे को अभी रिटर्न करके दे रहा है, क्योंकि अभी ये सारे के सारे सेम डेटा टाइप के हैं। तो मिनिमम और मैक्सिमम जो है वो चीज़ अगर हमें यूज़ करनी है तो उसके लिए सारे एलिमेंट जो है वो सेम डेटा टाइप के होने चाहिए, सेम डेटा टाइप के। और अगर मेरे को यहाँ पर सम यूज़ करना है, ठीक है, तो अगर मेरे को सम यूज़ करना है तो अब यहाँ पर ये एरर आ जाएगा, ठीक है, भले ही वो सेम डेटा टाइप के हों, डेटा टाइप के हों। और अगर यहाँ पर मैं अलग अलग मान लेते हैं सबका लेंथ अगर सेम रखना चाहूँ, ठीक है, अगर मैं सबका लेंथ भी अगर सेम रखना चाहूँ तो क्या आ रहा है, तब भी ये एरर आ रहा है, ठीक है। मतलब सम जो है वो नेस्टेड टपल्स के लिए काम नहीं करेगा। और मिनिमम और मैक्सिमम को काम करवाने के लिए हमें क्या चाहिए, सेम डेटा टाइप चाहिए हर एक एलिमेंट का, और बाकी तो सारे एलिमेंट्स, बाकी सारे जो फंक्शंस है वो सब काम करेंगे। तो इस तरह से हमारा जो टपल्स का जो चैप्टर था वो ख़त्म होता है पूरी तरीके से, और बहुत अच्छे तरीके से ख़त्म होता है। मैंने सब कुछ तुम्हें बता दिया, एकदम डीप में डीप जो चीज़ें आ सकती है सब कुछ मैंने बता दिया। अब तुम्हारा काम क्या है, तुम्हारा काम ये है कि तुम बुक्स खोलो और कुछ क्वेश्चंस बनाना शुरू कर दो।